Hello friends, आज के इस क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे कि Casting Process क्या होता है। तो आज का यह टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आप लोग बहुत सारे जगहों पर ऐसा देखने को मिलता है या सुनने को मिलता है कि इस कंपनी में या इस जगह पर कास्टिंग क्रिया होती है या फोर्जिंग किया जाता है। तो आप लोगों के बीच जो मन के बीच में कंफ्यूजन बना रहता है कि कास्टिंग क्या होता है या फोर्जिंग क्या होता है, इस प्रोसेस में कैसे कार्य किया जाता है। तो सबसे पहले आज आप लोगों को मैं बताऊंगा कि कास्टिंग क्या होता है। तो कास्टिंग का जो हिंदी होता है दोस्तों, वो होता है ढलाई। तो सबसे पहले ढलाई को आप लोगों को मैं आम बोलचाल भाषा में एग्जाम्पल देकर समझाना चाहता हूं, उसके बाद से इसका जो इंजीनियरिंग प्रोसेस होता है उसमें आप लोगों को समझाएंगे। दोस्तों, आप लोग अपने अगल-बगल देखते होंगे कि बहुत सारे जगहों पर ऐसा देखते हैं कि एक प्लांट बैठा देते हैं लोग, जिसमें जो ये पैखाने वाला या लैट्रिन वाला जो पाइप होता है वह पाइप तैयार किया जाता है। तो जिस प्रोसेस के द्वारा उस पाइप्स को तैयार किए जाते हैं, चूंकि वह पाइप सिलेंड्रिकल आप लोग देखते हैं कि सिलेंड्रिकल होता है, कुछ इस प्रकार का पाइप आप लोगों को देखने को मिलता है। इस तरह का वह पाइप रहता है जो सिलेंडर के रूप में रहता है, यानी बीच में खोखला रहता है और वह पाइप जो है इस टाइप का रहता है, बाहर मतलब ये ढलाई करके पाइप्स को बनाया जाता है। तो इस पाइप्स को जिस प्रोसेस के थ्रू बनाया जाता है उसी को क्या बोलते हैं, कास्टिंग ही कहते हैं उसके। वही आप लोग देखते हैं आप लोगों के घर के सामने या कहीं पर भी जो नाली वगैरह होते हैं, उस नाली पर स्लिप ढाला जाता है। उस स्लिप को किस प्रोसेस के द्वारा जाता है, ढाला जाता है, वो भी एक कास्टिंग प्रोसेस के द्वारा ही स्लिप को बनाया जाता है। तो आम बोलचाल भाषा में यदि हम कास्टिंग को डिफाइन करें, परिभाषित करें या आप लोगों को बताने की कोशिश करें, तो दोस्तों कास्टिंग या ढलाई एक ऐसी प्रक्रिया है जिस प्रोसेस के थ्रू, जिस प्रोसेस में किसी भी मटेरियल्स को, जैसे आप मान लीजिए स्लिप को लेते हैं या इस सिलेंड्रिकल पाइप्स को लेते हैं, तो इसमें क्या हुआ है, कंक्रीट हुआ, सीमेंट हुआ और बालू हुआ। इन तीनों मटेरियल्स को लिक्विड फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में बोले तो इस जगह पर क्या होगा, सीमेंट प्लस कंक्रीट प्लस बालू, इन तीनों को मिलाने के बाद यहाँ पर क्या बनता है, सीमेंट, कंक्रीट, बालू प्लस पानी भी इसमें होता है। इन तीनों को मिला देते हैं तो हमें एक मटेरियल मिल जाता है। इसी मटेरियल को चूँकि यह मटेरियल गीला हो जाता है, तो इसी मटेरियल का यूज करके इस सिलेंड्रिकल ड्रम को बनाया गया है। तो क्या हुआ, इस तरह से ये जो ढलाई किया गया है या कास्टिंग किया गया है, इन चार मटेरियल्स को आपस में मिलाने के बाद हमें एक फाइनल मटेरियल मिला और इस मटेरियल को हम एक सांचा में या एक ढांचा में ढाल करके जब हम ढाले तो वह स्ट्रक्चर प्राप्त हुआ। वह स्ट्रक्चर प्राप्त हुआ कैसा, एक सिलेंड्रिकल पाइप प्राप्त हुआ या एक रेक्टेंगुलर या आयताकार एक स्लेब प्राप्त होता है। तो हम यदि अब इसे इंजीनियरिंग लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करें तो फ्रेंड्स, इंजीनियरिंग लैंग्वेज में होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास या किसी कंपनी के पास कोई रॉ मटेरियल्स आता है, कोई रॉ मटेरियल्स मान लेते हैं हमारे पास एक सिलेंड्रिकल पाइप आता है या स्टील का रॉड आता है। यह है स्टील का रॉड, ये पूरा क्या है, स्टील का रॉड है, किसी भी कंपनी के पास आता है। अब इस कंपनी को क्या बनाना है, जैसे मान लीजिए कंपनी को गियर बनाना है या मान लीजिए स्टील का रॉड है तो एक कंपनी क्या बनाएगी, एक गियर भी बना सकती है। इस टाइप का कुछ गियर इस कंपनी को बनाना है, इस टाइप का कुछ गियर बनाना है। जैसे मान लीजिए उस कंपनी को गिलास बनाना है या थाली बनाना है, तो उस मटेरियल्स को क्या करेगी, उस मटेरियल को सबसे पहले वह गलाएगी, काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर पर इस मटेरियल्स को गला देगी और ये मटेरियल्स क्या हो जाएंगे, लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे। जब यह मटेरियल्स लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे तो इस मटेरियल्स को आप जो भी शेप देना चाहते हैं वो शेप आप आसानी से दे सकते हैं। जब इस मटेरियल्स को आप लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, अब इस मटेरियल्स को आप किसी भी शेप में आसानी से ढाल सकते हैं, बना सकते हैं, थाली बना सकते हैं, गिलास बना सकते हैं, गियर्स बना सकते हैं, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट होगी आपकी कंपनी की, उसके अनुसार आप कार्य करेंगे। अब इस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए, थाली बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता होगी, गिलास ही बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ों को आवश्यकता होगी। यह पेन ही बनाया गया है दोस्त, तो ये भी एक Casting Process के द्वारा ही पेन को बनाया गया है। जैसे मान लीजिए अगला एग्जाम्पल लेते हैं, आप लोग बचपन में देखे होंगे, जब आप लोग खेलते हैं बचपन में अपने दोस्तों के साथ, अपने आसपास के बच्चों के साथ, तो वहाँ पर देखते हैं आप एक गिलास ले लेते हैं। ये मान लीजिए आपके पास एक गिलास है और इस गिलास में आप बालू भर दिए हैं। क्या भर दिए हैं आप? इस गिलास में बालू भर दिए हैं या मट्टी भर दिए हैं, जो भी मटेरियल्स है आप उसे भर दिए हैं, धूल धक्कड़ यानी जो भी हो उसे भर दिए हैं। अब इस गिलास में आपके पास जैसे मान लीजिए कोई पेन ही ले लेते हैं, उस पेन को आप पेन को इसमें ऐसे धसाते हैं, ऐसे इसमें पेन को दबा देते हैं, तो मान लीजिए पेन क्या आ जाएगा, यहाँ तक आपके गिलास के अंदर माटी में दब जाएगा, पेन ऐसे अंदर तक दब गया। अब क्या होगा, पुनः इस पेन को आप बाहर निकाल लेते हैं तो देखते हैं इस गिलास में जो मिट्टी हम भरे थे उस मिट्टी में यह एक होल प्राप्त हो गया, एक खाली जगह प्राप्त हो गया। और इसी जगह में क्या करेंगे आप, कोई मटेरियल, जैसे मान लीजिए स्टील का राड ही था, वह लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट था, उसी स्टील के लिक्विड को इस आप जो हॉलो सेक्शन है, जो खाली जगह है, उसमें डाल दिए। अब जब इस स्टील के लिक्विड फॉर्म को आप इस गिलास के खाली जगह में डाल देंगे तो क्या होगा, कुछ टाइम के बाद आप छोड़ देंगे तो कुछ टाइम के बाद यह जम जाएगा, यह फ्रीज हो जाएगा स्टील का लिक्विड फॉर्म इसमें। और आप जब गिलास से इस मिट्टी को बाहर निकालेंगे तो आपको यह स्टील का राड जो था वह जमा हुआ पुनः एक पतले राड या जो भी शेप आप देना चाहते हैं उस शेप में यह स्टील का राड पुनः प्राप्त हो जाएगा। तो क्या हुआ, यहाँ पर किस किस चीज़ का प्राप्त जरूरत पड़ी, तो यह आपका जो गिलास हुआ इसी को बोलते हैं मोल्ड बोलते हैं। इसी को क्या बोला जाता है, मोल्ड बोला जाता है। अंदर जो आप मिट्टी या बालू भरे थे ये होता है मोल्डिंग सैंड होता है, मोल्डिंग सैंड या मोल्डिंग सॉयल, मोल्डिंग सैंड यानी मोल्डिंग बालू हुआ। और इस जो खाली इसमें जो होल बना था इसको बोला जाता है moulding cavity, moulding cavity. Next हुआ, जिस पेन हुआ या जिस भी जिसके द्वारा भी इस होल को तैयार किया गया था इसे बोला जाता है पैटर्न। जैसे मान लीजिए कलम ही था या पेन ही था जिसके थ्रू हम इसे होल किए थे, तो यह पेन क्या हो गया, इसी को बोला जाता है पैटर्न। और जो मटेरियल इसमें डाला गया था स्टील का लिक्विड फॉर्म, तो यह जमने के बाद जो मटेरियल हमें प्राप्त हुआ है या जो चीज प्राप्त हुआ इसको बोला जाता है वर्क पीस। इस तरह से हमारा एक फोर्जिंग प्रोसेस के अंतर्गत इतनी सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। और भी सारी चीज़ें जो हैं आपको ज़रूरत पड़ सकती हैं आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। जिस चीज़ की आप कास्टिंग करना चाहते हैं उस Casting Process में जो जो चीज़ें यूज की जाएंगी वो सारी क्या हो जाएंगी, उस Casting Process में यूज की जाने वाली मटेरियल्स हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, आज आपको यह क्लास कैसा लगा इसे कमेंट में जरूर बताएं, और यदि अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर करने की कोशिश करिएगा। और अभी तक यदि Study Classes के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।